हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं अपने नेक्स्ट C programme के बारे में, जिसमें कि हम कॉल बाय वैल्यू के बारे में समझेंगे। सो, इसमें अगर हम बात करें इस C programme में, तो यहाँ पर हम सबसे पहले हेडर फाइल्स लेते हैं। हेडर फाइल्स लेने के बाद आप देखें हमने यहाँ पर एक फंक्शन बनाया है वॉइड स्वैप नाम से, जिसमें हमने दो वेरिएबल लिए हैं इंटीजर टाइप एक्स और वाई। उसके बाद स्टूडेंट्स नीचे आइएगा और देखें इंट मेन नाम से हमने एक फंक्शन लिया है, उसमें हमने दो वेरिएबल लिए हैं ए और बी, जिसमें हमने वैल्यू इनिशियलाइज कराई है उसकी टेन और ट्वेंटी, ठीक, और स्वैप ए कॉमा बी। अब यहाँ पर देखें जो हमारा एक्चुअल पैरामीटर है ए और बी, वो हमारा स्वैप फंक्शन के थ्रू उसकी जो वैल्यूज़ होंगी वह चली जाएंगी एक्स और वाई के पास, क्योंकि ऊपर हमने वॉइड स्वैप नाम से फंक्शन बनाया हुआ हुआ है। अब आप देखें ए और ए की वैल्यू एक्स को असाइन हो जाएगी और बी की वैल्यू वाई को असाइन हो जाएगी। अब आप देख रहे हैं ऊपर वॉइड स्वैप फंक्शन में हमने स्वैपिंग का लॉजिक लगाया है, यानी कि इंट टेम्प हमने एक वेरिएबल लिया है, उसमें देख रहे होंगे आप एक्स की जो वैल्यू थी, एक्स की वैल्यू कौन सी हो गई, जो ए की वैल्यू थी, ठीक है, ए की वैल्यू थी वह एक्स को असाइन हो गई, यानी कि एक्स की वैल्यू हम टेम्प को असाइन कर देंगे। अब ध्यान से समझिएगा, ए की जो वैल्यू थी वो एक्स को असाइन हो गई और एक्स की वैल्यू अब हमने टेम्प को असाइन कर दी, ठीक। और उसके बाद है एक्स इक्वल टू वाई, यानी कि वाई की जो वैल्यू थी, वाई की वैल्यू कौन सी है, जो बी की वैल्यू है, क्योंकि बी की वैल्यू हमने स्वैप फंक्शन के थ्रू कॉल बाय वैल्यू कर कर यहाँ पर वाई को असाइन कर दी बी की वैल्यू, यानी कि बी की वैल्यू हो गई ट्वेंटी और वाई की वैल्यू हो गई ट्वेंटी, तो वाई की वैल्यू हमने एक्स को असाइन कर दी, यानी कि अब एक्स की वैल्यू क्या हो गई ट्वेंटी। और टेम्प की वैल्यू जो थी, टेम्प की वैल्यू क्या थी, जो एक्स की वैल्यू थी, क्योंकि फर्स्ट स्टेटमेंट में देखें टेम्प इक्वल टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू क्या थी टेन, जो टेम्प को असाइन हो गई। अब उसके बाद टेम्प की जो वैल्यू है लास्ट स्टेटमेंट में वाई इक्वल टू टेम्प, तो टेम्प की वैल्यू वाई को असाइन हो गई, यानी कि वाई की वैल्यू क्या हो गई टेन और एक्स की वैल्यू क्या हो गई ट्वेंटी, ठीक। यहाँ पर स्वैपिंग का लॉजिक लग गया, तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई, एक्स की वैल्यू हो गई स्टूडेंट्स ट्वेंटी और वाई की वैल्यू हो गई टेन, ओके। तो आप देख रहे होंगे आउटपुट में यहाँ पर हमने जब प्रिंट कराया है एक्स और वाई को वॉइड स्वैप फंक्शन के अंदर और मेन फंक्शन के अंदर हमने ए और बी को प्रिंट कराया है। तो आप देखें यहाँ पर कि ए की जो वैल्यू है वह हमारी एज इट इज प्रिंट हो गई टेन और बी की वैल्यू ट्वेंटी, ठीक है, और वाई की वैल्यू में हमारा एक्स और वाई की वैल्यू में हमारा स्वैपिंग का लॉजिक अप्लाई हो गया। ऐसा इसलिए हुआ स्टूडेंट्स क्योंकि कॉल बाय वैल्यू में देखें तो हमारी एक्चुअल वैल्यू में अगर हम कुछ एक्चुअल फॉर्मल पैरामीटर्स यानी कि एक्स और वाई में अगर हम कुछ चेंजेस करते हैं तो वह फॉर्मल पैरामीटर्स के चेंजेस हमारे एक्चुअल वैल्यू में नहीं होते। इसलिए हमारे फॉर्मल पैरामीटर्स में हमने स्वैपिंग का लॉजिक लगाया, वह फॉर्मल पैरामीटर्स में अप्लाई हुआ, लेकिन हमारी एक्चुअल वैल्यू जो थी ए और बी उसमें अप्लाई नहीं हुआ। सो स्टूडेंट्स, इस तरीके से हमारा जो प्रोग्राम था कॉल बाय वैल्यू का, वह C programme के अंदर इम्प्लीमेंट होता है। सो आई होप स्टूडेंट्स ये लॉजिक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एक बार इस प्रोग्राम को ध्यान से समझिए। Okay, thank you very much, have a nice day.